पेश है डाक्टर हर्बजन सिंग दिया कवितावा ती मेरा बच्चपन मैं जातोरा अते पद्मा दापाट व्याख्या ते प्रशन उत्तर सतसरी अकाल जी तुसी देख रहे हो पुझाबी वाइट बोर्ड चैनल इस चैनल ते तो हड़ा स्वागत कर दे हां आज दी साधी वीडियो दा विशा है डाक्टर हर्बजन सिंग दी लिखियां होन्या चार कवितावा जेडियां की पाठ पोस्त काव कीर्ती विच दर्जहन ती मेरा बच्चपन मैं जातुरा पद्मा इनना कवितावा दी व्याख्या शबदर ते प्रशन उत्तर तुसी इस वीडियो दे विच देखोगे सब तो पहला डाक्टर हर्बजन सिंग दी लिखी होई कविता ती इस दा पाठ ते शबदर्थ इस परकारहन तर्ती दे हेठा तौल है तर्म है एक मेरी ती है तर्ती ता बोज है दुख है कोज है सेंदी है ती पर करती न सी तौल ता ठक्क्य ठक के बैगया तर्म भी हार्या पंख लाके उड़ गया ती आनू ठक्कन दी पंख लाके उड़न दी जाच नहीं है इस कावंद जड़े शबदर्थ ने तौल बर्दन केहा गया है प्रातन विश्वास नुसार के इतर ती जड़ी एक बर्दने सिंगा ते चुक्की होई है कोज पाव सोहज दा उल्टा पद्धा होन दा पाव चतर्मुख ब्रह्मा ने दुनिया बनाई उन्हें दुख बनाए सहजपुज उन्ना संग लड़न लई एक देवी अस्टपुजी है पर ती इता है मनुख ओवी अद्धी मसां पाउनी ओ दुखा संग लड़नी नहीं दुख चुक्दी है तर्ती दे हेठा कदे तौल सी तर्म सी होन मेरी ती है चतर्पुज इते ब्रह्मा वास्तिया है चार बाहां बाला सहजपुज जीनिया हजारा बाहा होन अश्टपुजी आठ बाहां बाली पाव देवी दुर्गा ती कवित्ता दे शवदार ते पार्तु सी देख्या इस कवित्ता दी व्याख्या इस परकार है तर्ती दे हेठा तौल है तर्म है एक मेरी ती है कवी लिखदा है कि लोक विश्वात सुनसार के तर्ती दे हेठा एक बर्द है जिसने तर्ती सिंगा ते चुक्की होई है ये तर्ती ता रमरूपी नेमा दे आस्रेटी की होई है कवीदा विश्वाश है कि उस दीती अर्थात इस्त्री है उसने वी तर्तिता पार चुक्या हुया है तर्तिता बोज है दुख है कोज है सैंदी है ती पर कर दीना सी तरतियक बोज दुखते कोज दे समान है इस दे सारे पार नू इस्तरी रूपीती चुक दी है पर मुहों जरावी सी नहीं कर दी उनू जो भी दुख हुंदा है वो सारे दुख चुक दी है पर उस दुख दा जिड़ा एहसान नहीं जितों दी तोलता ठक्केया ठक के बैगया तारम भी हारया पंक लाके उड़ गया कभी कहनदा है कि होन लोक का दा एह विश्वास डोल चुक्या है कि तर तीनू बर्द ने सिंगा ते चुक्या होया है तारम भी चिवी लोक का दा विश्वास नहीं जिहा विश्वास कटदा जा रहा है लोक तारम ते चलन वाले पहला जिनने पके नहीं रहे ते इस तरह जापदा है जिमें तारम में जड़ा खांब लाके किद्रे उड़ गया हुवे तिया नू थक्कन दी पंक लाके उड़न दी जाच नहीं है तिया रूपी स्तरियां खांब लाके किद्रे उड़ भी नहीं सक दियां उन्ना नू उड़न दा तांग नहीं आउंदा जाच नहीं आउंदा त्रीका नहीं आउंदा इस करके उसारे दुखांदा पार अपने स तिर उत्ते जुक्की रखदिया हन। कह़त्व हैं कि च staying पुझ ब्रह्मा ने दुनिया बनाई उने दुख बनाई। सहज़ पुझ, उन्ना संग लाण ली एक देवी अस्ट फुझी है। कभी कहनदा है कि चार पुजां वाले चार बाहां वाले ब्रह्मा ने दुनिया साज्जी है बनाई है, उसते नाल ही हजारां बाहां वाले उसने दुख बनाए हन, उन्ना नाल लणली अठा बाहां वाली देवी दुर्गा भी साज्जी है बनाई है, पर ती इता है मनुख, ओ वी अद्धी मसा पौनी ओ दुखा संग लड़ी नहीं दुख चुक दी है। कभी केंदा है कि ती रूप इस्तरी देवी नहीं है। सगो वे मुलुक है कि उसनु वी मर्द दे बराबर दर्जा नहीं मिलदा। उनु मसा अद्धी जा पौनी दा दर्जा ही प्राप्त है। इस दे वावजूद वी ओ दुखा नाल लड़ी है। दुखा नु चुक दी कदे तौल सी तर्म सी उन मेरी ती है। कभी केंदा है कि कदे लोक विश्वास अनुसार तर्ती बरदने सिंगा ते चुकी होई सी। लोक विश्वास एवी सी की तर्म दे नियमा दे आसरे जड़ा है तर्ती खड़ी है। तर्ती नूट का के जड़ा रख्या होया है तर्म नियमाने पर आज जे सारे विश्वास डोल चुके हन आज तांतर तीदे पार नुचुकन वाली ती रूपी इस्तरी ही है सो तीक वित्ता दी व्याख्या तुसी देखी उन्हें इसक वित्ता तेदार्थ प्रशन उत्तर इस परकार हन तीक वित्ता रिच्णा धा सारंश लिखो जा विशावस्तु की है इस तांतर है तीक वित्तां डाक्टर हरपा जन सिंग दी लिखी होई है इसक वित्ता विच कभी इस्तरी जातिरी बहादरीनु सिविकारदा है ते समाजक संतूलन दी काइमी विच उस दे योगदानु सलोंदा है लोक विश्वास नुसार तर्थी देहे ठाएक वर्द है जिसने तर्थी सिंगा ते चुकी होई है ये तर्थी जड़ी है तरम रूपी नियमा दे आसरे खड़ी है तर्थी एक भोज दुख ते कोज है इस सारे दा पार इस तरी रूपी ती चुक दी है पर मुहों जरा भी सी नी कर दी अग्ये चल के कभी लिखदा है कि हुन लोक कांदा विश्वास ए डोल चुक्या है कि तर्थी नु बर्द ने सिंगा ते चुक्या होया है तर्थी लोक कांदा विश्वास काठदा जा रहा है ते कभी नु इंज जापदा है जिमें तर्थी जड़ाव खंब लाके किदरे उडगया होगे परंतु ती रूपी इस्तरियानु सारे दुखांदा पार अपने सिर्थे चुक्ना पेंदा है कभी केंदा है कि चार वाहां वाले ब्रह्मा ने दुनिया साजी है पर नाल ही हजारां दुख बनाए हैं उन्ना नाल लड़नली अठा वाहां वाली देवी दुर्गा है पर ती रूपी इस्तरी देवी नहीं सगो मुनुक है उसनु भी मर्ग देव राबर्दा दर्जा समाज देवेच नहीं मिलया होया इस देव आवजूर वो दुखा नाल लर्दी नहीं संगो दुखा नुँ चुक्दी है आंते वेच कभी केंदा है कदे लोक विश्वास अनुसार बर्दने तर्थी आपने सिंगां ते चुक्दी हो यी सी ता रमदे नियमा ते तर्थी नूसी क्या समझजा जान दा सी पर एज आः सारे विश्वास दोल चुक्दी हन अजिता तर्थी देपा नूँ चुक्दी रूुपी इस्तरी है इस तो बाद प्रशन है जी इस परवान वाली पौडी देविच मिलदा है। है कि तर्ती किसे वर्दने सिंगा उते चुकी होई है गुरु जी अंसार तौल प्रमातमा दी दया विच्चो उपजया होया तर्म ही है जिस दे सूतर विच्च तर्ती बज्जी होई है प्रेशन तर्म पंक कर उड़ रहा कि तुसी गुरु नानक देजी दे उपरोग्त मातन जोग के युग विच्च साच मांदे हो क्यों इस दा उत्तर जी गुरु जी दा प्रोग्त कथन जोग के युग विच्च साच है तो कि आज लोग पहला तो भी वादता रमदा त्यार कार चुके हन पखंडी वान चुके हन हर पासे जीड़ा है अफरात अफरीदा महौल है ते जीड़ा जीवन है उस दे विच्च गरावट आ रही है नैते कदरा कीमता जेड़िया लोग का दे विच्चों कट दिया जा रही है हन इस दो बाद प्रेशन आदुनिक जुग विच इस तरी पुर्खतों कि ते वद तरम पाल दी है कि तुसी उपरोग्त मातनाल सहमत ह तो क्यों इस दा उत्तरे जिए इस प्रेशन दा निश्चित उत्तर नहीं हो सकदा इसते साब दी वख्रीवख्री राय जरी हो सकती है एगर ठीक है कि पुर्खते मकावले इस तरीया वद पूजा पाठ कर दिया हन पार पूजा पाठ करना ते तरमदे राते चलना दो वख वक्वक गल्लाहान. इस यह ड़ा प्रशन है कि इस्तरी वद्ध तरम दा पालन कर दी है. इस मत वारे असी पक्के तोरते कुछ नहीं कह सकते. प्रशन ती कवित्ता विच के स्ती दा चित्तर पेश किता गया है. इस दा उत्रहजे इस कवित्ता विच ती दे रूप विच समु समुच्ची इस्तरी जाती दा चित्तर पेश होया है. इस तो बाद प्रशन ती कवित्ता दा केंद्री जा अंत्री पाव लिखो इस दा उत्रहजी कदे एह विश्वासी की तरती तौलते तरम दे आसरे खड़ी है पर आज इस विश्वास दे डोल जान दे वावजुद इस आश्टपुजी देवी मनुख दे दुखाना लर्दी है इस दा वर्नन पंजाबी दी के स्परातन रचना विच है इस दा उत्रहजी आश्टपुजी देवी दुर्गा है जिस दा वर्नन गुरू गोविन सिंग जी दी परसेद रचना चंडी दी वार विच मिलदा है इस तो बाद प्रशन तर्तिदा बोज कौन किस तरा सेंदी है इस ता उत्र है कभी अमसाल तर्तिदा बोज ती सेंदी है ते ओ सी नहीं कर दी डॉक्टर हर्पा जन सिंग दी पहली कविता ती देखी तुसी उसता पार्ट व्याख्या ती प्रेशन उत्तर देखे उन पेश है इनना दी लिखी होई दूजी कविता मेरा बचपन पार्ट पहलना इस कविता दा मेरा बचपन अजेना आया मेरा बचपन कद आवेगा जद उम्रादी चोली देविच दो तिन चार जपंज वरेशन मां दे बुल विरानना उत्ते कदेन उग्गी हरी कुरूमल नैन उस्दे परेपरेशन दिन जों बुझे बुझे परशामे मां मेरी दी सगल मशक्कत नीनी नजर सदा शर्मावे रात सुलक दा सुन्जा पाला मैं मेरी मां दीप वहूने जो ने रेदी चुम्ब मार के दो बुटे कुमलाए सुते साड़े वेडे मरी कहानी एक सी राजा एक सी रानी शबदर्थ इस कावंद दे बुल वरान पाव कवी दे अनुसार माहस दी नहीं उस दे बुल्ला विच जड़ी है बंजर तर्थी वर्गी शांती है जित्थे एक वी हरी कुमल नहीं उगदी सागल पाव सारी कुल मुशक्कत महनत दीप विहूने दीप तो बिणा दीवे तो बिणा अगला कावंद कदी कदी मेरी माँ आखे वे मेरे दुख दर्द दे हानी मेरी हिकनू लगके सोजा जिस थाओं तिरा बाप सिदाया उस थामे कोई पाप न आवे मेरे बुटे गबरू हो जा तेरी सामे मैं सोजामा कदे कदे बालां दे कुछड सोन निचेंत निकर्मन मामा मैं अपनी माता दा उल्ला उस दी छां उस दा परशामा शबदर्थ हानी पाव हम उमर सिदाया मर गया निकर्मन बद किसमत अगला कावंद उंजता हर मा सोनी हुंदी पर मेरी मा देख देख के हर अक सुलगे जिमे दोपैरी मैं उस दे संग तुरिया जामा चुप संगनी छाम इकैरी नजर नजर मेरा मक्तब सी बोल बोल सी संथा मेरी बचपन अउंदाता किस राहों हर रासूज समझने के री शबदर्थ हर अक सुलगे सोनी मानू देख के लोग का नियक्खा जडियाने लाल सादी तेज अगनार मग उठ दिया सन चुप संगनी शाम कैरी मा पुत दो में जने चुप चाप रेंदे सन मक्तब स्कूल संथा सवक पाठ दा सिख्या अगला कावंद एक दिन माने बात सुनाई के मैं उसने अपने हथी पिता मेरे दी चिता जलाई फिर कुरलाई नई नई मैं अपने हथी तेरा बचपन आप जलाया मेरा बचपन उदोन आया मेरा बचपन कद आवेगा शवदर्थ चिता पाव चिखा मिर्त देनू जित्थे साड़े जान्द है कुरलाई पाव रोई कविता मेरा बचपन आजे ना आया मेरा बचपन कद आवेगा बचपन तो पता हीन होया बच्चा बढ़ी उमर वेच पहूंक के अपने जीवन ते हरान हुनदा है तो अपने पिछले जीवन ते चाती मारदा होया उसनुँ चेते करदा होया कहिनदा है कि मेरे ते तां कदे बचपन नहीं आया इस करके मेरा बचपन कदों आदेगा ता बडेरी उमर्च पहुंच के उसनों अपने पिछले जीवन ते जानी बचपन ना ओन दा चोरा है उसे चोरेनों इस कवित्ता देविच पेश कीता है जद उमर्ण दी चोरी देविच दो तिन चार जा पांज वरे सन मा दे वुल विरान ना उत्ते कदी न उगदी हरी कुरूमल ता अपने बचपन ना ओन दा कारण कवी दस्दा है कि जदों हजे मैं तिन चार जा पांज साल लान दा ही सां ते मेरे पिता जेड़े हो मर गए जि कवी मा दे विरान बुला उत्ते कदे खुशी दी हरी कुरूमल ना फोट सकी नैन ओस्दे परे परे सन दिन जों बुजे बुजे परशामे मा मेरी दी सगल मुशकत नीमी नजर सदा शर्मावे कभी केंदा है कि मेरी मा दिया अख्खां हर समय पर यां रहन दिया सन हमेशा शर्मावे दी रहन उत्ते ही लगदा सी क्योंकि ओ एक विद्वा सी रात सुल्ग दा सुनना पाला मैं मेरी मा दीप वहूने जो ने रेदी चुम्ब मार के दो बुटे कमलाए सुते साड़े वेडे मरी कहानी एक सी राजा एक सी राने रातनु जदो कमनाल ठकी टुटी उस दी मा कर आउंदी ता ओ दो में मा पुत्तर हने रेवेच सौँ जांदे गरीबी दे कारण उन्ना दे कर कोई दीवा बत्ती वी नहीं सी हुन्दा उस दी मा कोरणा वच्चेयां दी मा वांग उसनू राजय राणी दी कहानी भी नहीं सी सुना सकदी क्योंकि इस दा कारण एक दा उस दा देन पर दढ़ा थकेमा हुन्या सी अगला कावंद कदी कदी मेरी मां आखे वे मेरे दुख दर्द देहानी मेरी हिकनू लगके सौझा जिस थाओं तेरा बाप सदाया उस थाओं कोई पाप न आवे मेरे बुटे गबरू हो जा। मां उसनू राजे राणी दी कहानी सनौन दी था केंदी हुन दी ए मेरे पुटर तू मेरे दुख दर्द दा हानी हैं तू मेरी हिकना लगके सौझा जित्थे तेरा बाप गया है उस थाओं ते ता कोई पापी भी ना जावे ए मेरे बुटे आ तू छेती छेती जवान हो जा तां जो मैं तेरी निग्गी ठंडी शाहेठ अराम कर सकां। सो माय जेडा वो पुत्तर दा आसरा तक दी है। तेरी शामे मैं सौं जामा, कदे कदे वालां दे कुछड, सौन निचंत निकर्मन मामा, मैं अपनी माता दा उल्ला, उस दी शाह, उस दा परशामा। कभी कहनदा है कि ओ मामा वदन सीव हुंदियां हन जिन्ना नू अपने निकर्वाल का दे कुछड होके सोना पहनदा है। बच्पन तो ही पिता हीन होया बच्चा वड़ी उमर विच पहुंच के अपने वीत्ते जीवन नू जाद करदा है। उंजता हर मा सोनी हुंदी पर मेरी मा देख देख के हर अक सुलगे जिमें दोपैरी। मैं उस दे संग तुरिया जावा चुप संगनी चाम एकैरी। बच्पन तों पिता हीन बच्चा वड़ी उमर विच पहुंच के वित्ते जीवन नू याद करदा है ते कैंदा है कि हर बच्चे नू अपनी मा सोनी लगदी है। चुप चुप रेंदे सां, ओ मैंनू अपनी छांदे रही सी, पर संगनी चुप विच असी दो जने एक ही परतीत हुन दे सां। अगला काबंद, एक दिन मा ने बात सुनाई कि मैं ओसने अपने हती, पिता मेरे दी, चिता मेरे दी, पिता जिलाई, बच्पन तो ही पिता हीन हो चुक्या बच्चा वड़ी उमर वेच पहुंच के, अपने वित्ते जीवनू याद करदा है, केंदा है, एक दिन मेरी मा ने मैंनू सारी कटना सनाई कि किस परकार, उसने अपने हत्था दे नाल, मेरे पिता दी, चिता नो जिलाया सी, फिर कुरलाई, नहीं, नहीं, मैं अपने हत्थी, तेरा बच्पन आप जिलाया, एक अल केंदी होई, मेरी मा कुरला उठी, रोण लगी, उसने केवल उसने पिता दी, चिता नो नहीं सी जिलाया, संग उसने अपने बच्चे दा बच्पन वियोसते नाल जिला दिता सी, मेरा बचपन उदो ना आया मेरा बचपन कद आवेगा कवी कहनदा है कि जदो मैं छोटा सा तां मेरे पिता दे चितान आल मेरा बचपन भी जल गया इसे करके मेरा बचपन उदो नहीं आया मैंनू होरना वच्च्याँ वांग खेड़नू कुद्दनू पिता मां दे सिर्थे ऐच्छा करनू नहीं मिलिया जदो मैं छोटी उमर दासा ता मैं सुमाल करदा हां कि मेरा बच्पन उमर दे किस हिस्से विच आवेगा पाव कभी नू हुन महसूस हुनदा है कि उस दा बच्पन होना कदे नहीं आवेगा सो चोरे नू पेश किता गया है किविता दे विच बच्पन ना आउन दे मेरा बच्पन कवित्ता ते अदारत प्रशन उत्तर इस पर कारहन मेरा बच्पन कवित्ता वेचले विचारां दा सार लिखो इस दा उत्तर है मेरा बच्पन कवित्ता डक्टर हरपा जन सेंग दी लिखी होई है एक उस वेक्ति उत्ते के इंदरत है जिस दे बच्पन विच पिता दी मात हो गई उस दा अर्ण वच्चयां वांग अपना बच्पन नहीं सी पोग सकया उसनों अपनी माँ दे बुल्ला उपर कदे भी मुस्कराहट ना दिसी सगों अपने दुखां परे जीवनकान उस दी अखां वेच हार समय हंजू रहन दे सन विदवा होन करके उस दा सारा जोर दुखां दिया मैलिया नजरां तो बचन लई हार समय अखां नीमिया रखन ते श्रमाओं दे रहन वेची ही लगदा सी रात नू जदो कामतो ठकी टुटी ओ मां कार आऊंदी ता दो में मां पुत्तर हने रेवेच सोंजां दे गरीवी दे कारों ना दे कार कोई दीवावत्ती भी नहीं सी हुंदा उस दी मां उसनू ठेकना लाके इच्छा कर दी कि उस दा पुत्तर जल्दी जवान हो जावे इस परकारों अपनी निकर्मन मां दा आसरा बनेया उस दी विदबा मानू हर कोई मैली अखनाल देखदा सी लोकां दिया मैलीया नजरा बच्चे लई एक पार साला शन स्कूल सन उनना दा एक एक बोल बच्चे लई सब कसी जेही हालत दे विच उस बच्चे दे जीवन वि बच्चपन दी मासूमियत बेपरवाही ते माता पिता दे लाड़ प्यार नू नहीं मान सकया इस परकार बच्चपन विच पिता ही इन बच्चे दा बडेरी उमर विच पुजन दे बच्चपन दी मासूमियत बेपरवाही ते माता पिता दे लाड़ प्यार तो वांज्या रेंड दे चोड़े ते उस दे परवावनू ही इस कवीता विच ब्यान किता गया है प्रशन है इस नजम विचले बच्चे पास बच्चपन दा तजर्बा है ता भी ओए क्यों कहनदा है कि मेरा बच्चपन अजे ना आया इस दा उत्तर है इस बच्चे कोल बच्चपन दा तजर्बा जरूर है सदा आर्ण बच्चयां वांग बे परवाही मासूमियत पर या उस दा जड़ा तजर्बा नहीं सगों चिंतामा ते चीतनता पर या तजर्बा है पिताहिन होन कार्ण सदा आर्ण बच्चयां वरगे बच्चपन तो वांजा रहन करके ओ बच्चा कहेंदा है कि मेरा बच्चपन अजे तक नहीं आया इस तो बात प्रशन मेरा बच्चपन की वित्तादा अंत्रीव पाव लिखो इसदा उत्र है पिताहिन बच्चा फोरना सदा अर्ण बच्चा वांग अपना बच्पन नहीं बिता सकया उस दी शर्म है विच डुबी मां उस दे मांसिक अते सरीरिक विकास विच ही सा नहीं पा सकी जेहा वच्चा जदो वड़ा हुंदा है ता उसनों इस गल्दा दुख ह हुंदा है कि उस दी मासूमियत उस पासों खोस गई है इस कविता विच पेश मांदे चरित्रुत्ते संखेप नोट लिखो इस दा उत्र है जी मांदा पती मार चुक्या है उस दा बच्चा हाजे बहुच होता है वो नजर नीमी करके रख दी सी सदा शर्माउदी रेंदी स लोग उसनों बुरिया नजरा नल तक दे सन उस दी आखा सदा दुखा विच्चे हंजुआ नाल पर यह रहनिया सन ते बुल्ला ते कदे हासी नहीं सियांदी मुस्कराहट नहीं सियांदी प्रेशन एक दिन बच्चे दी माने उसनों की दस्या इस दा उत्तर है एक दिन पिता दे मरम ते उस दे पिता दी चिता नू जलाया सी ए दसके ओ रोन लगी करलॉन लगी ते कैन लगी की आसल वेच उसने बच्चे दे बच्चपन नू ही उस दिन चिता दे नाल जला दिता सी प्रशन बच्चा ए क्यों कहनदा है साड़े वेडे मरी कहानी एक सी राजा एक सी रानी इसदा उत्ब sangat बच्चा एग लिसकर करके कहती है क्योंकि पिता दी मौत बे कारण उस-था बच्पन दूजे बच्च्चा वांग राज रानिया कहानियां सुन द्यां नहीं सी बीत्या क्योंकि कम ते फिक्रा दी मारी Stillman उन्हें एक हाणिया नहीं सी सुना सकी। प्रेशन बच्चा क्यों कहना है मेरा बच्चपन अजेन आया। इस दा उत्टर है क्यों कि बच्चे दा पिता उस दे बच्चे दी निक्की अमर विच्छी मार गया सी ते उस बच्चे नू होरुना बच्चे वांग सोख बेपरवाही पर्या佐य जीवन नहीं सी मिलिया। अन्युक्तives माबाप दा लाड़ प्यार नहीं सी मिलिया। इसे करक कि बच्च ये गल कहनदा है प्रेशन पिताहीन होन समे बच्च दी उम्र किमें सी इस दा उत्तर है जी पिताहीन होन समे बच्च दी उमर ए जेडी उसनों इस दा सही अंदाज़ा क्विता देवेज नहीं है उसनों इन्ना कुछ Keyscendo क्यों 1 चार्यादर पंज वर्यादा प्रेशन कवीता विच बच्चा क्यों उदास है इस दा उत्तर है बच्पन विच उस दे पिता दी मौत हो गई सी इस दा नतीजाए होया कि वो दूजे वच्चा वाँग अपना बच्पन नहीं बिता सकया चोटी उमर वेच्चे कपासे ता पिता दे प्यार ते जहारे तो ओह वाँजा हो गया दूजे पासे उसनों अपनी मातों भी उस परकार दा निग्गा लाड़ना पर या बच्पन प्यार नहीं मिले जिस तरह होरना बच्चे नों प्राप्त हुंदा है इस परकार बच्पन अधि मासूमियत बे प्रवाही ते लाड़ प्यार तो बच्पन जाहूं करके एसे चोरे करके बच्चा जिड़ा हो उदास है हर्पा जन सिंग दी लिखी होई अगली कवित्ता है मैं जातुरा कवित्ता दा पाठ ते शवदर्थ इस परकार हन कभी कहना है मैं जातुरा मेर गीतनों कहना हौली हौली गाए चार कदम मेरे नाल तुरे ते खिर पामे मुड जाए सारी उम्र स साथ निवाया ओड़क वार निवाये लोग कहे ओ गीता वाला तुरे आतुर दर गाहे सौली गल ते गोरा घंजु तुर्दा ता रुक जाए पीर दे पिंडे शिल्तर विल के आखो ना कुर लाए मैं अज दर्द विहूना होया दुनिया क्यों दुख पाए शवदर्थ ओड़क वार आखरी समें तुर्दरगा प्रलोक सौली पावसांवली काले रंग दी चिल्तर लककर तों उबरी हुई चड़नू किहा जंदा है पर इत्थे कवीने परतीक तौ परतेसनों वर्तिया है यते पीर दी शिल्तर कभी कहनदा है मैं जा तुरा कवित्ता दी व्यक्या इस परकार है मैं जा तुरा मेरे गीतनों कहना हौली हौली गाए चार कदम मेरे नाल तुड़े ते फिर पान में मुर जाए कभी कहनदा है कि जदों मैं इस दुनिया तो वि गौंदा होया कवी दे नाल कवी दी जड़ी अर्थी या उस दे नाल तुर्दा जावे चाहे ओ थोड़ी दोर तुर्द के बापस मुड़ो आवे पर ओ उस दे नाल जरूर चले उस गीत ने सारी उमर मेरा साथ निवाया है गीत नू चाहिदा है कि वाखरी समय भी मेरा साथ निवाया रथात गीत ना साथ मर्न समय तक मेरे नार जहिए कभी तियो ही इच्चा है कभी कहनदा है कि मैं नू देख के लोग कैन क्यों गीताँ वाला इस दुनिया नू छड़के तो अरदरगावाल जा रहा है पर लोग वाल जा रहा है जितों ओंसने मुड़के वापस नहीं आउना सौली गल ते गोरा हंजू तुरिया ता रुक जाए कभी कहनदा है कि जेकरोस दे विदा होनते किसे मित्तर सबंदी रिष्टेदार दी आख विच हंजू ओंदे हन ता जीहा नहीं होना चाहिदा उदासी दे प्रगटावे वाला जेहा हंजू रोक जाना चाहिदा है क्यों रोक जाना चाहिदा है अगली सतर दिवेच कवियस्ता उत्तर भी दिन्दा है पीड दे पिंडे छिल्तर विलके आखो ना कुर लाए मैं अज दर्द विहूना होया दुनिया क्यों दुख पाए किसे पीड पर ए मित्तर सवंदी दे पिंडे विच्चों दुख दी शिल्तर चोब लाए ता उसनू कर लोना नहीं चाहिदा पाव मेरे जान दा किसे नू दुख लगे सगे सवंदी नू ता उसनू रोना नहीं चाहिदा दुख नू महसूस नहीं करना चाहिदा क्योंकि उस दण मैं ता दर्द तो मुक्त हो जावांगा ते मैंने चौँदा कि मेरे पिच्चे कोई रोएकर लावे ते दुखी होवे कवीता बेकाइँ विचारा लिखो इस दा उत्तरेजी मैं जातुरा कवीता डक्टर हरपा जनसिंग ती लिखी होई है एक विदा गीत है एक तरा कवी द्वारा कीती गई वसयत है जस वेचो अपनी मौद सवंदी को जपावांगित कर दा है कवी चौंदा है कि जदों ओ इस दुनिया तो विदा हुए ता उस दे गीत नू किया जावे कि ओस समय हौली हौली गौंदा हुए उस दे नाल तुर्दा रवे गीत ने सारी उमर उस दा साथ नवाया है उस नू चाहिदा है कि अंतिम समय भी ओ साथ नवावे जिसनू देखके लोग कहन यो गीताँ वाला इस दुनिया नू छाड़ के तो रदरगावल जा रहा है जितों ओ मुर्टे वापस नहीं आवेगा कवी कहन दा है कि जेकर उसने विदा होन समें किसे मितर सबंदी दी गल उपर हंजु अगदा है ता अजिहा नहीं होना चाहिएगा किसे पीड पर नी पिच्चों कोई रोओ कर लावे ते दुक्त होवें अगला प्रेशन कभी क्यों कहनदा है कि मेरा गीत फिर पामे मुड़ ही जावे कभी चौनदा है कि इस तर्तितों उस दी विदाईगी समय उसता गीत कोज कदम उस दे नाल तुरे फिर पामे मुड़ आवे ओ जेहा इसकर के चौंदा है क्योंकि गीत ने सारी उम्मर उसदा साथ नवाया है कवी चौंदा है कि तुर्दे समे ओ गीत उसदा साथ नवावे जदो गीत साथ होवेगा ता दुनिया कहेगी ओ गीताँ वाला इस दुनिया तो जा रहा है ते इस दे नाल कवी नो एक शांती मिलेगी इस तो बाद प्रशन मैं जातुरा कवीता दा केंदरी जा अंतरी पाव लिखो इस दा उत्र है कवी चौंदा है कि उस दे अंत समय उस दे गीत उस दा साथ देन दुनिया उसनों गीत कार दे रूप विच जाने ते उस दे मरन दे दुखी ना होगे प्रशन मैं जातुरा कवीता विच कवी लोक कांतो की इच्छा करदा है इस दा उत्तराजी कवी दी इच्छा है कि जदो दुनिया तो कूच करे ता उस다 गीत हुले हुले गौंदावे स्ते नाल तुर। जावे। चार कदम तुर्न तु सथाा बाद पामें तो पिछे मुर जावे। ता जो लोग का नूँ पता लग जावे। जी Loop 35 कभी ए zar species दुनिया तो विदा हो रहा है। प्रशन विदा वेले कभी परसंद है जा आपरसंद इसदा उत्रजी विदा वेले कभी परसंद है क्योंकि ओ गीत नाल चलना ली कहनदा है ओ मित्तर सगे सवन्दियां दी आख़दे विच्च हंजू भी नहीं देखना चौंदा ते कभी नू लगदा है कि ओ दुखा तो इस बिम्ब है जदों की दूज्जा जिड़ा शावदहन चिलतर विलके इस देविच नाट गुनी बिम्ब है परतीक है इस तो बात प्रशन कभी क्यों नहीं चौंदा कि उसने बार्न मगरों कोई दुखी होगे इस दा कार्ण कभी दस्दा है कि मौत होन तो जदों हो दुख दर्द तो मुक्त होके जा रहा होवेगा तो नहीं चौंदा कि उसने मगरों कोई होर दुखी होगे इस दा उत्तर है कभी चौंदा है कि उस दी वदाई वेरे उस दा गीतों से नाल चल ले मित्तर सवन्दियां दी आख देविच कोई हंजू ना होवे ते लोग उस वारे गल्ला करण की गीता वाला दुनिया चड़के जा रहा है एही कवी दी आकरी इच्छा है प्रशन पीर दे पिंडे शिल्तर विलके दी व्याख्या करो छिल्तर लकरत उबरी हुई चर्णू केहा जानदा है पर एथे कवी ने इसनू पीर दी शिल्तर दे परतीक तौरते वर दी ता विदाई वेड़े दोख दी चोब लगण कारन किसे नू दुखी नहीं होना चाहिएगा हर पाजन सेंग दी आगली कविता दा नाम है पदमा पदमा एक नदी है ये नदी गंगा जदो बांगला देश दे विच प्रवेश कर दी है ता इसनू पदमा किहा जानदा ह इस कविता दा अतिहासिक पिछोकड है 1970 दी पार्त पाक वंडनार सबंद तेहे कविता है पाकस्तानी फॉज पूर्वी पाकस्तान दे विच जिसनू अन बंगला देश क्या जानदा उत्थे जुलम कर रही सी ते लख्खाः बंगला देशी शर नार थी बंगला देश पा उस समय पाकस्तानों शड के पार्त विच ओना चोंदे सन। पार्त दी सरकार ने देख्या कि इस तरह ता बहुत बड़ी समस्या हो जावेगी, तो उस ने पाकस्तानी फौजनाल दो हत करन दा फैसला किता, ते उस समय जेड़ा है पदमा नदी दे विच हड आया होया सी, सैनना जेड़ी पूर्वी पाकस्तान विच दाखल होना चोंदी सी, सो पदमा नदी नू जेड़ी समुच्ची फौज है, ओहो अरजोई कर रही है, सो सारी फौज दे वलनोजिडी अरजोई है, अरदास है, प्रातना है, ओइस कविता दे विच डॉक्टर हर्पा जन सिंग ने लिखी है, पहला कविता दा पाठ ते शवदर्थ, पदमा रता को नीमी होजा, असा पारले कंडे जाना, ओथे जित्थे शैर दी सा रगते तलवार किसे रख दित्थी, ओथे जित्थे सडका सुतियां विच खाकमा कीडे मकोडे बालतरेने, जित्थे बच्चे रुसे वेच चुराहयां सुत्ते थंडी राते कैंदे, असीनी जागांगे, पासा तक नी परतांगे, जद तक साधियां मामा, नालश पाण्या गण्या, आपने कर आनू मुड़ना आवन, आके सानू आप जगावन, उत्थे जित्थे साड़्दे कर आ चो नूहातियां बार ना निकलन, अखन अंदर बाल दी अगदा पोशन चंगा, बाहर नंगी नजर खलोती। जे जन दित्ते कीडे मकौडे, नासल मलख दी कीड मकौडे हो जावेगी, रुस्से बच्चे वेच चुराहयां रैन गे सुपते, होर रता जे देर हो गई, नालश पाण्या गण्या मामा, फेर कर आनू नहीं परतना, कर दे बूहे दे उपर, नंगी नजर रही जे खलोती नूहां ती यां अगदे पोशन वेच्चों बाहर नहीं मुकड़ना, शवदार्त एस काव बंद दे, होर रता पाव थोड़ी देर जे होर हो गई, नंगी नजर अंधी का मुकता परी नजर अगदा पोशन अगदा दित्ता, पदमा कविता दी व्याख्या देख दे हाँ, पदमा रता को नीमी हो जासा पार ले कंदे जाना, कभी पदमा नदीनू पार करके बंगला देश वेच परवेश करनवाली मुक्ती वाहिनी ते पारती फोज दे, सारे फोजियां दे, दिली पावानू भ्यान करदा है, ते कहनदा है कि ओ हडवे चाई पदमा नदीनू कह पारती फोजी कह रहे हन कि असी उत्थे पुजना है जित्थे शहर दी शार अग उपर पाकस्तानी हाकमा ने तलवार रख दिती है, अर्थात जित्थे पाकस्तानी फोजां अनमनुखी जाबर जुलम कर रही हन हन। उत्थे जित्थे सडका सुतियां विच हाकमा कीडे मकौरे बालतरे लें। उस्थांते इस्त्रियां नुकरों बेकर करके शडकांते सुत्या होया है ते हाकम उन्ना दी बेपती कर रहे हन उज्जित लुट रहे हन। जित्थे बच्चे रुसे विच्च राहयां सुत्ते थंडी राते केंदे असीनी जागांगे पासा तक नी परतांगे जत्रक साधियां मामा नाल शपानियां जन्यां अपने करानू मुर्णा आवन आके सानू आप जितावन। कवी पदमा नदीनू पार करके बांगला देश विच प्रिवेश करनवाली मुक्ती वाहनी ते पारती फौज देश पान्या वल्लों कहरे हैं कि ओ हर विच्च आई पदमा नदीनू रिक्वेस्ट कर रहे हन कहरे हन क्यों नीनी हो जावें। क्योंकि उनना ने उत्थे जाना है जित्ते मामा नतों दिछड के मासूम बच्चे रुसे होए हन। और रुस के ठंडियां रास्ता विच चुराहां ते सरकां ते सुत्ते परे हन। असे इसे तरही इत्थे पएर मांगे। उत्थे जित्ते सर्देकर आचों नूहातियां बार नमिकलन आखन अंदर बढ़ दी अगदा पोशन चंगा बाहर नंगी नजर खलोती। यह पदमा असे उत्थे जाना है जित्थे अगदार सर्देकर आविचों नूहातियां श्पाईयां दियां नजरांतों बचन लई डर्दियां बार में नुकल लियां। अर्थात सानू अगवेच सर्दे मरना मन्जूर है जे कर असी अगदों डर्दियां बार नुकला लियां ता छिपाही सानू अपने पचु पुने दा शिकार बना लेन जो इस करते हो अगदे वेची ही खर्या हन। पदमा रता को नीमी हो जा वारना साड़े शहर दी शार अगवड़ी जाओ जे जन दित्ते कीडे मकौरे नसल मनुक दी कीड मकौरे हो जाओ। मुक्ति वाहिनी ते पार्ती फौजबे सिपाही कहरे हन्हे पदमा नदी तू जरा नीमी हो जा नहीं ता साड़े शहर दी शार अगवड़ी जाओ अर्थात उत्थे कतले आम हो जावेगा। जे कर साड़े जान तो पहला सड़का उपर हाकमा दे जावर जलम नार उपे ता उन्ना दा शिकार जेरिया इस्तरिया होन गियां ते उन्ना तो जेरी नसल पैदा होगेगी और कीडे मकौरे होगेगी। रुसे बच्चे फिर चुराहयां रहन गे सुत्ते को रता देर दे हो गई। नार शिपाण्या गण्या मामा फेर करानू नहीं परतना। जे कर सानौ होर देर हो गई ताशपाणया नाल गजा बच्च या दिया मामाने करानू नहीं आउना ते उन्ना मामा दे कर इनाप पहुंचन करके उन्ना दे बच्चे रुस्पेच राहयां वची सुत्ते रह्णे. पाव ओ बच्चे वी पो ख़दाश कार हो जानगे ते बच पुषण विच्चों बाहर में मुख्ण नाल ही जे करकर आदे अग्गे कामनी शुपाइण दी नजर खलोती रही ता नुआ ती या अग्दी पुषाग विच्चों वार में मुख्ण गया ते ओ अग्दी सरके मर जान गया इस करके ही पदमा उसाड़ी बेंती मन के रता मीन हो जा ताजो असी पार लंग के जालम हाकम तेश पाण्या व्रुद कारवाई करते हैं पदमा की विच्चारी व्यख्या देखी इस्तेदा अर्थप्रशन उत्तरेस परकारहन पदमा की विच्चा दा सबंद किस इतिहास कट नाल है एक वित्ता बंगलादेश दी अजादी अथे 1974 पार्थ पाकस्तान युद्ध नाल सबंदत है इस जंग दे दीज ओदों बीजे गए जदों दास मीलियां निशर नार्थी नसल कुशी तो बचनली पार्थ वाल मुड़े पार्थ ने जल्दी ही समझ लया कि पूरव जल्द सैना ते हवाई सैना नाल ताल मेल कर दे हुए तिन गुनावल नाल हमला किता पार्थी हवाई सैना ने पाकस्तान विच हवाई एड़े नु तवा करके पूरवी सेक्टर विच जित प्राप्ट किती दूजे पासे पार्थी जल्द सैना ने कराची ते हमला करके पा पार्थी हथ्यार बंद बला ने बहुत सारियां रुकावतां दा सामना किता 16 दिसंबर 1973 में हजार पाकस्तानी जंगी कैदियां दी रहाई दे नाल पाकस्तान ते पारतनू समर्पन करन दे नाल एह जो दैजड़ा खत्म हो गया तब पार्थी फौज ने लागबग 93 में हजा अंदर करवाया सी जो की दुनिया दे इतिहास दे विच सवतों बड़ी कारवाई सी प्रशन पदमा कवित्ता विचाय विचारां दा सार लिखो पदमा कवित्ता डक्टर हर्पा जन सिंग भी लिखी होई है बंगला देश दी जंग वेले मुक्ती वाहिनी ते पार्थी सेन अने दिली पावानु भ्यान करदा होया लिखदा है कि सारे फौजी पदमा रवीनी पहर एसन क्यों नीनी हो जाए क्योंकि उन्ना पार्ले कंडे ते पहुंचना है उत्ते पहुंचना है जित्ते शहर विच्च पाकस्ताने फौजा अन्मनुख़्ी जावर जुलम कर रही ह हन उस थां ते इस तरिया नु करों बेकर करके शरकां ते सुत्य होया है ते हाकम उंड़ा दी बेपती कर रही हन उते मामा तो विछड के मासूम बच्चे रुसे हन ते वो थंडियां रात्तां वेच चुराहया ते सुत्य पई हन बच्चे कहरे हैं कि ओदों तक जागनगे नहीं पासा नहीं परतन गे जड़ों तक शपाईया नाल गन्या उनधिया मामा कर नहीं मुर्धिया आके उन्हा नहीं जिकाऊं दिया जेकर उन्ना नू देर हो गई ता शपान्या नाल गण्या मामा करा नू नहीं परतन गियां ते उन्ना मामा दे करी ना पहुंचन कार्ण उन्ना दे बच्चे रुस के चराहयां पे ही पहे रहेंगे इस दे नाल ही जेकर करांदे अग्गेश पाईया दी गंदी नजर खलोती रही ता नूहातिया उस्ते कारवेची सरजानगिया इस करके हे पदमा तूरता मीनी हो जा ता जो असी पार लंग के जालम हाक्मा ब्रुद्ध छिपाण्या ब्रुद्ध कारवाई कर सकी है प्रशन पारले कंडे बापरवाली महां अंदुर गटना दे मुख बेर भे लिखो इस दा उत्तराजी पारले कंडे अर्थाद बंगला देश बिच पाकस्तानी फाउज लोकां उपर कै जवर जलमतारी सी इस्तिया नाल जवर जिना हो रहा सी तो गर्वतियां हो गिन्यासन मा मातियां बेच्चे शिपाईया ने बहुत दैशत पाई हो इसी प्रेशन जित्थे बच्चे रुसे बेच्चे चुराया सुप्ते उप्रोग कि तरदा पाव करूना दा है परे रोंदानी इस्दा की कार्ण है इस्दा उत्तरे जी बच्चे मासूम सन और सचाई नहीं सन ज इसले प्रेशन पादमा की वीत्ता दा अकेंदरी पावलिक हो इस्दा उत्तरे पार्ति फौर ते मुक्तिवाईनी फौर्ज दा पादमा नदी नू पार करके बंगला देश विच्च दाखल देन दा कार्ण है सी त्योथे पाक्स्तानी हाकमा थे फौल्जियांने लोग का उपर जवर जुलमतों दे होई बहुत सारियां इस्त्रियां दी बेपत्ती दी किती जेहियां इस्त्रियां जेहे बच्चा नू जनम देड़ वालियां चान जिन्ना नू किसे ने नहीं सी अपनाउना इस्तो बाद प्रशन नसल मनुखी कीडे मकौडे हो जावेगी इस दी व लख्या करो इसदा उत्री ची बेपत्त और्पतं जेहे बच्चे जमंद गियां जिनना नू कोई अपना नहीं कहेंगा मनुखी कीडे मकौडे वांग बैपशाण हो जानगे कैने प्रशन विच्च हाकमा कीडे मकौड़े बालतरें सब्किया ह wanna इसदा हुतरे जिदी हाकमा जानू सार्दे कराविच सार्के मरना मंजूर सी क्योंकि बाहर निकलते उन्ना पाकस्तानी फौजियां दे जावर जनादा शिकार हो जाना सी प्रेशन कराविच बूहयां अग्गे नंगी नजर खड़ी रहेगी ता की होवेगा इसदा उत्तर है जी ये करकर आदे बूहयां उत्ते नंगी नजर खड़ी रहेगी ता सार्दे कराविच बंद मुहात यां बार में निकल सकनी यां उन्ना दी मौत हो जावेगी ओ सरके ही मर्जाने इस ता बाद प्रशन पादमा नदी वारे जानकारी दो इस ता उत्तरा जी पादमा नदी बंगला देश दे एक मुख सब्सक्राइब कर लो ताकि वारे वीडियो भी तो अनुस हमें से मूल दे रहे हैं we work hard to make video please like and share subscribe channel Punjabi Whiteboard thanks for watching